दोस्तों अगर आप भी एक स्टूडेंट हो और सोच रहे हो पढ़ाई के साथ साथ अपने पार्ट टाइम में जिस टाइम पे आप फ्री रहते हो एक दो घंटे काम करके अपने मोबाइल से पैसा कमाने के लिए, तो इस प्लेटफॉर्म से बहुत ही आसानी से आप ऑनलाइन पैसे कमा सकते हो। इस प्लेटफॉर्म पे आपको करना क्या, तो अपने class notes, old assignment, practice test paper, इन सारे चीज़ों को अपलोड करके आप इस प्लेटफॉर्म से पैसे कमाने वाले हो। इस प्लेटफॉर्म में ज़रूरी ही नहीं है कि new and fresh class notes को बना करके उसके बाद ही आपको अपलोड करना है। जो क्लास नोट्स आप अपने स्कूल में क्लास के दौरान बनाए हो उसी को भी अपलोड करके आप यहाँ से पैसे कमा सकते हो। बस आपको ध्यान क्या रखना है कि आपको chapter wise, subject wise, topic wise वो क्लास नोट्स होना चाहिए। अगर आप उन लोगों में से हो जो कि अपना क्लास नोट स्कूल में सही से नहीं बनाए हो, तो आप क्या कर सकते हो, फिर से न्यू फ्रेश असाइनमेंट बना लो या फिर क्लास नोट्स बना लो और उसको अपलोड करके आप यहाँ से पैसे कमा लोगे। इससे होगा क्या कि आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा, आपका पढ़ाई भी हो जाएगा और साथ ही साथ आप घर बैठे अपने मोबाइल से ऑनलाइन पैसे भी कमा लोगे। इस वीडियो में सिर्फ आपको बताऊंगा ही नहीं, साथ ही साथ आपके सामने मैं ऑनलाइन पैसे कमा करके दिखाने वाला हूँ। payment proof भी आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों ऐसे ही ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर दो। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा, फटाफट आपको उस पर क्लिक कर देना, वो डायरेक्टली आपको रिडायरेक्ट कर देगा इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पे देखोगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। इस प्लेटफॉर्म का नाम है स्टडी पूल। स्टडी पूल एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है। बच्चे यहाँ पे ऑनलाइन क्लासेस के लिए आते हैं, अपने पढ़ाई घर बैठे अपने मोबाइल से कैसे करें इस प्लेटफॉर्म से यहाँ पे हो जाता है। ऊपर में देखोगे तो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन का स्टडी हेल्प मिल जाता है और इस प्लेटफॉर्म से रिलेटेड और जानकारी आपको नीचे मिल जाता है, जैसे Q and A tutoring work आपको यहाँ पे एक मिल जाता है, जिसका सारा डिटेल यहीं पे देखने को मिल जाएगा। और नीचे आप आ जाओगे तो इस प्लेटफॉर्म का आपको सारा डिटेल देखने को मिल जाता है। अब इस प्लेटफॉर्म से आप पैसा कैसे कमाओगे, तो यहीं ऊपर में देखोगे तो एक थ्री बार का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। जस्ट आपको इस पर क्लिक करना और फिर आप देखोगे क्योंकि एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है तो यहाँ पे बच्चे ऑनलाइन क्लासेस के लिए आते हैं, तो वहीं अपॉर्चुनिटी भी टीचर के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पे मिल जाते हैं। कई सारे मेथड से आप यहाँ से पैसे कमा सकते हो। जैसे ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है तो यहाँ पे आप बच्चों को ऑनलाइन पढ़ा करके भी पैसे कमाने वाले हो। देख सकते हो यहीं पे एक ऑप्शन है बिकम अ ट्यूटर, इस पे क्लिक करके एज ए टीचर आप रजिस्ट्रेशन करके बच्चों को पढ़ा करके भी पैसे कमा सकते हो। एक एजुकेटर का ऑप्शन मिलेगा। एजुकेटर का काम है कि क्वेश्चन का आंसर दे करके पैसे कमाना। जो भी क्वेश्चन आपके बुक में रहते हैं वैसे ही क्वेश्चन लाइन से आपको यहाँ पे मिलेंगे, क्लास वाइज, सब्जेक्ट वाइज। देखना है किस क्वेश्चन का आंसर आपको आता है। उसके बाद क्या करना, उसका आंसर स्टेप बाय स्टेप अपने कॉपी में अपने हैंडराइटिंग से भी आप लिख सकते हो, या फिर अगर आप चाहो तो टाइप करके भी उसका आंसर आप लिख सकते हो। फिर उस आंसर को सबमिट करने पे पर एक आंसर पे आप पैसे कमा सकते हो।
आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे डॉक्यूमेंट को अपलोड करके आप पैसे कमाओगे, कैसे अपने class notes, assignment, practice test paper, इन सारे चीज़ों को अपलोड करके आप पैसे कमाने वाले हो। उसके लिए यहीं पे देखने को मिलेगा सेकेंड ऑप्शन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। फिर फुल डिटेल आपको ऊपर में ही देखने को मिल जाएगा, देख सकते हो आप Earn money कर सकते हो। कैसे करने वाले, तो डॉक्यूमेंट को अपलोड करने पे, एक डॉक्यूमेंट पे अपलोड करने पे आपको कितना पैसा मिलने वाला है, तो नीचे में साफ साफ लिखा हुआ है अप टू टेन डॉलर तक आप एक क्लास नोट्स को अपलोड करने पे यहाँ पे पैसे कमाने वाले हो। अगर और ज़्यादा डिटेल चाहिए तो नीचे आपको आ जाना है। ये कैसे काम करता है तो चार स्टेप आपको देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले अपना क्लास नोट्स को आपको अपलोड कर देना है, फिर उसके बाद क्या ये चला जाएगा रिव्यू होने के लिए। अगर आपने जो क्लास नोट्स को अपलोड किया वो सही क्लास नोट्स है, टॉपिक वाइज है, चैप्टर वाइज है और सब्जेक्ट वाइज है, तो उसके बाद में वो अप्रूव्ड हो जाता है। और जैसे ही अप्रूव्ड हो गया स्टूडेंट इसको देख पाएंगे, और जैसे ही एक स्टूडेंट भी देख लेते हैं आपके क्लास नोट्स को, तो आपको यहाँ पे पैसा मिल जाता है। एक क्लास नोट्स पे अप टू टेन डॉलर तक साफ साफ यहाँ पे लास्ट स्टेप में लिखा हुआ है। अब यहाँ पे और नीचे आ जाना, तो यहीं पे देखोगे तो टॉप अर्नर आपको देखने को मिलेंगे, जो यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करके कितने पैसे कमा रहे हैं, डॉलर में कमा रहे हैं, कितने ज़्यादा कमा रहे हैं, उनका नाम वगैरह टोटल कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और नीचे आपको आ जाना, तो यहीं पे कुछ एग्जाम्पल आपको दिखेंगे कि क्लास नोट्स को आप बनाओगे कैसे। तो जैसे उसके लिए देखोगे तो यहीं पे एक है अलजेब्रा इंटीग्रल का, तो ये नौ पेज का क्लास नोट्स है, कैसे बना हुआ है। तो यहाँ पे क्लास नोट्स को आप दो तरीके से बना सकते हो। अगर आपको लगता है कि हैंड राइटिंग आपका अच्छा है और हैंड राइटिंग से लिख करके क्लास नोट्स को अपलोड करना चाहते हो तो वैसे भी कर सकते हो, या फिर अगर आपको लगता है कि आपका हैंड राइटिंग अच्छा नहीं है, आप टाइप कर दो, तो उस कंडीशन में आप टाइप करके जैसे टाइप किया हुआ है वैसे टाइप वाले क्लास नोट्स को अपलोड करके आप यहाँ से पैसे कमा सकते हो। कैसे क्लास नोट्स को बनाना है तो जस्ट इस पर क्लिक करके आपको मैं दिखा देता हूँ सबसे पहले कि क्लास नोट्स को आपको बनाना कैसे है। तो इस पर क्लिक करने के बाद में देखोगे तो ये हैंड राइटिंग वाला क्लास नोट्स है, जो कि देख सकते हो हैंड राइटिंग से बना हुआ है। आपको क्या करना है, जैसे मैथ का कोई भी एक चैप्टर है उसका क्लास नोट्स आप बना रहे हो, तो आप क्या करो, सबसे पहले एक टॉपिक लिखो, उस टॉपिक के बारे में पूरा डिटेल आपको लिख देना, फिर उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी थ्योरम है उस थ्योरम को आपको एक्सप्लेन कर देना है, फिर उससे रिलेटेड उसी थ्योरम से रिलेटेड एक दो जो प्रॉब्लम है उसी टॉपिक से रिलेटेड जो है उसको आपको यहाँ पे क्वेश्चन को लिखना है, फिर उसको आपको आंसर भी लिखना है। ऐसे करके topic wise, chapter wise, subject wise आप यहाँ पे क्लास नोट्स बनाने वाले हो। सिर्फ आपको थ्योरी नहीं लिखना, थ्योरी के साथ थ्योरम और साथ ही साथ उसका जो भी क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को भी एक दो एग्जाम्पल के लिए आपको यहाँ पे बता देना है।
जैसे कि यहाँ पे बनाया हुआ है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन। उसके लिए आपको क्या है, थ्री बार पे ही क्लिक करना है। मैं यहाँ पे साइन अप वाले बटन पे क्लिक करता हूँ। फिर देखोगे तो मैनुअली भी आप साइन अप कर सकते हो, फेसबुक से भी कर सकते हो, गूगल से भी कर सकते हो, सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। मैं क्या करता हूँ, डायरेक्टली गूगल पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद में जो भी जीमेल अकाउंट मेरे मोबाइल में लॉगिन है वो शो हो जाएंगे। आपके मोबाइल में जो लॉगिन होंगे वो आपको शो हो जाएंगे। फिर क्या है कि वो डायरेक्टली आप लॉगिन हो जाओगे और आ जाओगे इस पेज पे। अब यहीं पे देख लो क्लास नोट्स कैसे बना हुआ है, टोटल कुछ आपको देखने को मिलेगा। अपलोड कैसे करना है तो फिर से इस पे क्लिक करते हैं और यहीं डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पे फिर से क्लिक कर देते हैं। फिर यहीं पे देखोगे तो फिर से वही वाला पेज ओपन हो जाएगा और नीचे में आप देखोगे तो सारा डिटेल देखने को मिल जाएगा। और यही नीचे में आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कि आप अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हो। जैसे यहाँ पे देख सकते हो ऊपर में डॉलर कितना पैसे कमाने वाले हो और नीचे में अपलोड मोर फाइल। अगर और नीचे आप आ जाओगे तो डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप का भी ऑप्शन है, डायरेक्टली ड्रैग करके ड्रॉप कर सकते हो। अगर आप अपने लैपटॉप या फिर पीसी में ऑन किए हुए इस वेबसाइट को तो डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। इसमें कौन कौन सा फाइल सपोर्टेड है तो आप पीएनजी, जेपीजी, मतलब हर एक फाइल जो भी आपके मोबाइल में हो, कोई भी फाइल हो, अगर फोटो के फॉर्म में हो तो डायरेक्टली फोटो को भी आप अपलोड कर सकते हो, पीडीएफ को भी अपलोड कर सकते हो, या फिर कोई अदर आरएआर या फिर अदर डॉक्यूमेंट का फाइल में हो तो उसको भी आप अपलोड कर सकते हो। ऊपर में आपको सारा ही डॉक्यूमेंट का फाइल आपको देखने को मिल जाएगा। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ऊपर आ जाता हूँ, यहीं पे देखोगे अपलोड मोर फाइल का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना और डायरेक्टली उसके बाद में इस पर क्लिक करना और ऊपर में आ जाते हैं हम अपने डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन पे, जहाँ पे भी आपका फाइल है। फिर यहीं पे एक मेरा पास नोट्स है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आप देखोगे तो ये अपलोडिंग होना स्टार्ट हो गया है और कुछ ही समय के बाद में ये अपलोड हो जाएगा ऑटोमेटिक। जस्ट वेट करते हैं कितना टाइम लगता है इसको अपलोड होने में। देख सकते हो ये अपलोड हो रहा है और कुछ ही समय के बाद में आप देख सकते हो ये अपलोड सक्सेसफुल हो चुका है, जो कि आपको यहाँ स्क्रीन पे दिख रहा है। जस्ट ओके करना। ओके करने के बाद में आप देखोगे तो आपके सामने में फिर से वही वाला पेज देखने को मिल जाएगा और जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है वो चला गया है अभी प्रोसेसिंग में। अगर ये वैलिड डॉक्यूमेंट है, किसी प्रकार का एरर नहीं है, आपका डॉक्यूमेंट जो भी बनाया हो चैप्टर वाइज सब्जेक्ट वाइज फिर से बता रहा हूँ, वो सब कुछ सही है, तो उसके बाद क्या है कि वो डॉक्यूमेंट अप्रूव हो जाएगा। और जैसे ही एक स्टूडेंट भी आपका डॉक्यूमेंट को देख लेता है तो एक व्यू पे यहाँ पे दस डॉलर तक आपका earning होता है। जैसे यहाँ पे देख लो, जो डॉक्यूमेंट मैंने यहाँ पे अपलोड किया ये चला गया है प्रोसेसिंग में, जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद टाइम लगता है। इसके बाद आपको एक मेल भी रिसीव होगा आपके मेल आईडी पे, कुछ इस टाइप का मेल कि आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया उससे रिलेटेड। अब दोस्तों आगे क्या होगा, जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है, जैसे ऊपर आएंगे तो यहीं पे देखने को मिल जाएगा आपको practice test paper, test paper, old assignment, class notes, multi language content, इन सारे चीज़ों को अपलोड करके आप यहाँ से पैसे कमा सकते हो। तो जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है ये चला जाएगा वेरिफिकेशन के लिए। जैसा ही अप्रूव होता है उसके बाद आपको यहाँ पे पैसे मिल जाएंगे। दोस्तों ऐसे ही मैंने अपलोड किया था, कुछ टाइम के बाद में ये अप्रूव हो गया, देख सकते हो ये अप्रूव हो चुका है।
अब इसके लिए मुझे पैसा कितने मिले हैं, तो यहीं थ्री बार पे क्लिक करते हैं, earning वाले सेक्शन पे क्लिक करते हैं, तो मैंने एक नहीं कई सारे डॉक्यूमेंट को अपलोड किया। उसके बाद में मुझे टोटल थर्टी सेवन डॉलर का earning हुआ है, जो कि आप मेरे वॉलेट पे यहाँ पे देख सकते हो। जो भी पैसा आप यहाँ पे कमाओगे उसको पेपल के जरिए आप विड्रॉल ले सकते हो, क्योंकि आप डॉलर में कमा रहे हो तो पेपल ही यहाँ पे विड्रॉल का मेथड है। तो दोस्तों अगर आप भी पढ़ाई के साथ साथ क्लास नोट्स को अपलोड करके पैसे कमाना चाहते हो तो इस प्लेटफॉर्म से आप कमा सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।